अगर आप नेचुरल गैस में शौट टम ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहा पर कहा पर सेलिंग करे और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टार्गेट रहेगा तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तों मैं आनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज ता टार्गेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पर ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी फ्रेंज आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो फ्रेंज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे फ्रेंज इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अकसर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके फ्रेंज आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे क्योंकि आधाधूरा ज्यान बहुत डेंजर्ज हो सकता है आज बात करेंगे नेचुरल गैस की जिसका कॉन्ट्रेक्ट है जुलाई का नेचुरल गैस जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 227 रुपे के आसपास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है 236 रुपे और इसका लेटस्ट लोग पोस्ट हुआ है 204 रुपे फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो बढ़ती हुई ब्याजदरे और चायना की और से दिमान जियो पॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चड़ाओ इन सारी बातों का असर नेचुरल गैस के उपर देखने को मिल सकता है important support की बात की जाए तो support यानि ऐसे levels जहाँ से price उपपर की तरफ जा सकता है पहला support दोसोचोबीस रुपे दूसरा support 216 रुपे और तीसरा support 204 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर price इन support को तोड़के निचे की तरफ ब्रेक आउट देता है और sustain रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखे। अगर ऐसा होता है तो यही support बाद में resistance का काम करेंगे। Important resistance की बात की जाए तो, resistance यानि ऐसे levels जहां से price निच्चे की तरफ आ सकता है। पहला resistance 236 रुपे, दूसरा resistance 246 रुपे, और तीसरा resistance 261 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर price निच्चे को तोड़ के उपर की तरफ breakout देता है और sustain रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखे। अगर ऐसा होता है तो यही resistance बाद में support का काम करेंगे। तो करना क्या चाहिए आईए देखते हैं। इससे पहले, friends आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक 11 सा लाइक भी जरूर कर लेना। Friends जो बाई करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी। Buy on dips की strategy अपनाए। फिलहाल बाजार अभी positive दिखाई दे रहा है। Current price पर buy side का risk reward ratio देखे तो Risk 3 रुपे और reward 9 रुपे के हिसाब से risk reward ratio दिखाई दे रहा है। अगर आप bind करना चाहते हैं तो bind level जो है Current price 227 रुपे से 3 रुपे निचे यानी 224 रुपे के आसपास bind करें। Target रहेगा 236 रुपे अगर यह target अचीव होता है तो Second target रहेगा 246 रुपे और इसके लिए stop loss रहेगा 223 रुपे और Friends stop loss जरूर लगाए बिना stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है। अगर आपने top level पे already buy किया है तो आपकी total quantity में से 30% quantity 224 रुपे के आसपास average करें। अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है तो आप 216 रुपे के आसपास 30% quantity average करें। Friends averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है। और अभी major trend नेगिटिव दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखें। जो सेल हैं उनके लिए सलाह रहेगी। Trading avoid की strategy अपनाए। फिलहाल बजार अभी positive दिखाए दे रहा है। Current price per sale side का risk reward ratio देखे तो risk 9 रुपे का दिख रहा है। और reward team के हिसाब से risk reward ratio दिखाए दे रहा है। अगर आप selling करना चाहते हैं तो selling level जो है current price 227 रुपे से 9 रुपे उपर यानी 236 रुपे के आसपास selling करें। Target रहेगा 224 रुपे अगर ये target अचीव होता है तो second target रहेगा 216 रुपे और इसके लिए stop loss रहेगा 237 रुपे और friends stop loss जरूर लगाए बिन stop loss की trade करना बहुत dangers हो सकता है। अगर आपने lower level पे already sale किया है तो आपकी total quantity में से 30% quantity 236 रुपे के आसपास average करें। अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है तो आप 246 रुपे के आसपास 30% quantity average करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, averaging करने के लिए trend का आपके favor में होना बहुत जरूरी होता है। और अभी major trend, negative, दिखाए दे रहा है इस बात का ध्यान जरूर रखे। Overall trend positive रहेगा, buy on dips करके चले लेकिन streak stop loss के साथ, आने वाले दिनों में, buy side target 236 रुपे और 246 रुपे और 261 रुपीज के आसपास देखने को मिलेंगे। Friends, अगर आप इन levels पे trade करना चाहते हो तो आपके financial expert की राय जरूर ले। ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान न हो और इस financial market में सही गलत की समझ जरूर रखे। और आपके profit and loss की जिम्मेदारी खोद ही ले। और अपना money management और risk reward ratio अच्छे से maintain करे। अपनी trading में back tasting या paper trading जरूर करे उसके बाद ही trading करे। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे। और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे। साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की latest update आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।